वेल गाज आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Yes Bank Personal Loan के बारे में देखिए Yes Bank के अंदर Personal Loan अप्लाई करने का options मिलता है यह मिलता है साथ में आपको जिभाए धेरो सारा benefit मिल लाता है जैसे कि आपका जिभाए Interestate कम लगता है, Processing Charge कम लगती है आप अपना EMI जबे अपना answer set कर सकते हैं, दूसरा यहाँ पर डोक्मेंट आपको minimum लगती है देखें इस वीडियो में हम आपसों को पूरे बारिकी से बताने वाले हैं और यहाँ पर step by step चीजों को हम cover की हैं यानिकि इस वीडियो को देखने के बाद आपको दूसरा वीडियो में का मुंका नहीं मिलेगा हाला कि अपने YouTube पे जाएंगे और वहाँ पर सर्च करेंगे तो आपको धेर्аж सार हम वाँपे वीडियो को मिल जाएगा यस बेंग में प्रस्टनल अपलाई कैसे करना होता तो चलिए यहां पर जादे समाहिम आप लोग का नहीं लेंगे मातर यहां पर पांसाथ मिनट का समाहिए आमको दीजिए और इस वीडियो को जो पर कॉंप्लीट वाज करके देखें चलिए बकरती को करते हैं साइड में और नीचे आप एस्क्रोल करके आओगे तो यहां पर भी आपको जो है लोन वाला सेक्शन मिल जाएगा यहां पर प्रस्टनल लोट इमाई क्लिक्लेटर दिया गया यहां पर हम क्लिक करते हैं हमारे सामने कुछ इस परकार से इंटरफेस ओपन हो रही है सबसे पहले यहां पर लॉब करना कि आप लॉन कितना रुपएन लेने वाले हो यहां पर दोलाक neo Dollar Yap लोन लेने वाले हैं तो यहां पर हम दो लॉक पुछा जाता है इंटरय स्टेट यहां मिनवां 12 परशंट दिया गया है जो कि यहां पर हम रहने दें रहींग्या इसके बाद नीचे नीचे पतली इमाई हमारा जो है 9,415 रुपया आ रहा है ठीक है यहाँ पर टोटल इंट्रेस्ट टेट आप देखेंगे तो 25,960 रुपया दिखा रहा है और यहाँ पर टोटल पैसा जो है आप सब को इस बैंक को लाउटाना है दो लाग 25,960 रुपया ठीक है यानिकि दो लाग पर टोकमेंट के बारे में इल्डिविटी के बारे में तो यहाँ पर आपको नो मोर का अप्सेंस मिलता है यहाँ आप क्लिक करेंगे उसके बाद आप सब के सामने कुछ इस परकार से इंटर पेस आएगा अब आप यहाँ पर देखेंगे यहाँ पर इसका टॉप बेन विदक आपको लोन चुकता करने के बाद मिल सकता है देखिए अगर आप सेलीट पर्सन होगे यहाँ पर बताया गया है मस्ट भी सेलीट इंपल्याइब और प्राइबेट और पॉब्लिक इंटर प्राइज ठिक है यहाँ पर पर से लिक नोब करते होगे मुंद्जब करते परचा निकाल लेते होंगे तो यहां पर लोन आपको मिल जाएगी यहां कि लगबग हम बात करें तो 20,000 से उपर आपको आपको अच्छा होगा उतना ही अच्छा आपको यहां पर लोन आफर्स करा जाएगा उसके साथ आपका इंट्रेस्ट बिल्कुल कम रहेगा अब नीच अगर अगें आप सेलिग परसान है तो आपको इंट्रेस्ट डेट मिनमम यहां पर लेकर 20% की बिस में आपका इंट्रेस्ट रहेगा उसके बाद यहां पर परसेसिंग फीस बताया गया परसेसिंग प्र्सेविस आपट यहां पे बताया च्छा तो देखे यह हायर आपका photo id. search as adhar card passport driving license, यानना कि यहां पर आपका आधहार card passport driving license इसमें से एक document होता है, न था घर पर आप रिँटोंतीफ प्रूफ में देश सकते हैं ऐ्ड्रेस πूरुफ में यहां पर बताया गया कि आप अपना बिजली बिलकार सीधर सकते हैं या आप अपना आधार काड यहां पर देख सकते हैं उसके पद यहां पर income proof मागा जारा है income proof में देखेंगे salary slip मागा जारा income tax return bank statement यानकि इन तीनों में से एक भी डोकुमेंट आपके यहां पर लगा सकते हैं ठीक है अगर तीनों डोकुमेंट वेसे कोई आपके पास नहीं तो नर्मली आप अपना पास्बूक का फोटो भी यहां पर लगा सकते हैं उसके पाद यहां पर employment verification दिया गया यानकि आपका verification किया जाएगा आपका KYC जो बिलकुल यहां complete किया जाएगा उसके बाद यहां पर credit history यानि कि आपका credit देखा जाएगा कि पिछले अगर आप loan ली होंगे चुकता नहीं कियोंगे यहां आपका civil down होगा तो यहां पर आपको loan नहीं मिलेगा यहां पर आप अपना नाम फिल करेंगे यहां पर last name फिल करेंगे उसके बाद यहां पर personal mobile नमर फिल करेंगे email id यहां पर फिल करेंगे यहाँ पर 5 लग से 10 लाग या 5 लग से नीचे कमाते हूँ तो यहाँ पर slut करेंगे उसके बाद एक box मिलता है इस box को tick करेंगे और यहाँ पर submit पर क्लिक कर देंगे अब फानली आप यहाँ पर अपना firm submit कर देते हैं उसके बाद जोब है आपके bank के थुरू यानि कि आपके nearest में जो branch हो का yes bank का उसके मादधाम से आपके पास call किया जाएगा और आपके document के सम्बंदित आपके loan के सम्बंदित जनकारी मांगा जाएगा अगर आपके पास document complete होत दूसरा तरीका जो है आप सबको यहाँ पर apply online का उसस मिलता है यानिकि apply now पर आप क्लिक करेंगे यह चीज जो है आप mobile से करेंगे तो बहतर रहेगा अप play store पर सर्च करेंगे yes bank आपके सामने एक application open होगा application को install करना है उसके बाद जो है उसमें आपको personal apply करना है सबसे पहले आप सबको यहाँ पर अपना mobile नमर फिल करना है customer id फिल करना है यानिकि अगर आपका खाता इसमें होगा तो simply आप अपने mobile के play store से application को open करेंगे और वहां से डिरेक्ट प्रसेनल अप्लाई करेंगे ठीक है यहाँ पर भी आप सबको 3-4 step को complete करना होता है जैसे कि आपको अप वीडियो में clearly देखनों को मिल गया होगा कि US bank में प्रस्टनल अप्लाई कैसे करना होता है वीडियो के अब weed करेंगे उमीद करते हैं कि वीडियो आप से पक लूहरा होगा वीडियो अचला लगा हो तो please video को एक लाइक और मैं-चलों को subscribe जरूरा कर दिजगा